भारत गौराव अचारे श्री पुलक सागर जी गुरुदेव के प्रवचन और लेटिस्ट धार्मित भजन वे कारेकरम निशूल को देखने वे सुनने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल जीन चरण मीडिया को आज ही सब्सक्राइब करें और सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकन पर क्लिक जरूर करें है कि चरित्रवान था कि बेवारिक था ये दुनिया ऐसे ही किसी के पुतले नहीं बना दिया करती है ये दुनिया ऐसे ही किसी की मूर्तियां नहीं बना दिया करती है ये दुनिया आसनों को हमारा भारत नहीं जुकता है हमारा भारत यदी जुकता है तो संतों की समाधी पर अपना सीज जुकाया करता है आचरण पर अपना सीज जुकाया करता है धन्मेभव को कौन सीज जुकाएगा ध्यान रखे आदमी का चरित्र सारी दुनिया में पूजा जाता है क्या स्थिति होती है शरावी की मालूम है कभी विचार किया एक दिन हम लोग बिहार करते हुए आ रहे थे एक शरावी शराव पीगर चला आ रहा है मालूम है कैसा चल रहा है इठला आता बल खात शरावी सीधा नहीं चलता तेड़ा ही तेड़ा चलता है ध्यान रखना जादा पी पीके आया, इसलिए सीधा तो चल नहीं सकता है, देन दुनियान रखना, दुनिया में दो लोग ही टेड़े चलते हैं, एक तो सांप टेड़ा टेड़ा चलता है, एक सराबी टेड़ा टेड़ा चलता है, सांप और सराबी कभी सीधे नहीं चला करते हैं, बड़े टेड़े ट चपलें पड़ती हैं तो अपने आप सीधा तेड़ा तेड़ा चल रहा था शराबी मिनका यार यह दोनों तेड़े तेड़े क्यों चलते हैं यह सीधे क्यों नहीं चलते हैं और एक बात और याद रखना शराबी कितना भी शराब पीता हो इतनी होस्तों रखता है वो किनारे किनारे चलता है मैंने सोजा एक तेड़े क्यों चलते हैं साप भी तेड़ा चलता है शरावी भी तेड़ा चलता है मालूमें तुम्हें क्यों दोनों की कुम्भरासी है शरावी और साप ध्यान रखना कुम्भकार तो दाए घड़ा साप के मूह में जहर का घड़ा है वो शरावी के मुँँ में नसे का घड़ा है ध्यान रखना जिसके मुँँ में जहर भरा हो वो सीधा कैसे चल सकता है वो तेड़ा तेड़ा ही चला करता है एक सरावी को मैंने देखा तेड़ा तेड़ा चला आरा चला आरा आते आते वो सड़क के किनारे क्या होती है वो बलो क्या बोलते हैं तुम्हारे मराठी में अरे नाली नहीं जानते हैं नाली नुतन भाई गटर अच्छे इत्ते अंग्रीज हो गए तुम ये गटर सीधा नाली बेह रही जाई नाली में मालू नाली किसे कहते मालू गटर किसे कहते बताव नूतन भाई अरे अच्छे से बोलो ना तुमको ये थोड़ी करा कि तुम वहीं सिर निकाल के लाए जहां समाज का दुनिया का भारी गंदगी जहां बहा करती है अरे तुमको नहीं आता नूतन भाई तुमको नहीं मालूब नाली किसे कहते गटर किसे कहते मेरे से पूछो कि गटर किसे कहते तो मेरी परिभास ही अलग है मैं यह नहीं कहूँगा कि गंदा पानी वहता है वो गटर है अरे नाली कि वहती है गंदे पानी को गटर नहीं कहा जाता है जो सूकर और कूकर का air conditional restaurant समझ गएंगे ना सूकर और कूकर तुम्हारे यहाँ क्या बोलते है डूकर वही बोलते न नहीं MP में डूकर तो बाप को बोलते है तुम्हारे यहाँ उसको बोलते है ध्यान रखना विचार करना है सूकर और कूकर का air conditional restaurant एक महिने बाद वहीं ऐस फरमाते मिलेंगे ध्यान रखना सूकर कुकर ऐसी कीचर में पड़े रहते हैं जब उसमें लेटते तो नहीं ऐसा लगता है जिसी एर कंडिशनल इस्थान में आकर के बैठ गए हों ध्यान रखना है तो आदमी चला जा रहा था चला जा रहा था चलत साधी का सीजन था कनात के नीचे से घुसना है साधी विवाय का सीजन रेश्टोरेंट खाली पड़ा है चपाक से आदमी गिर गया जैसे सरावी लोग गिर जाते हैं अकसर नाली में ध्यान रखना रहीं पड़े मिला करते हैं इतने में थोड़ी देरवाद सूकर कूकर दो पड़ा सोभाग है हमारा कि आदमी हमारे रेश्टोरेंट में महमान बनके आया है अरे वोले तुझे मालूम है सूकर ने कूकर से कहा वोले क्या वोले अरे आदमी आया यह स्वागत का भूका है इसे माला चाहिए इसे स्वागत चाहिए उसके बिना इसका मन नहीं लगता ह तो बोले हाँ हाँ देखो अपन भारती संस्कती के सूकर और कूकर है हमें भी इनका स्वागत करना चाहिए तो सूकर ने कहा यार माला आला कहां से लाए शाल कहां से लेकर आए बोले नहीं भारती संस्कती में लिखा है जिसकी जैसी हैसियत हो बैसा स्वागत करे जिसके पास जो हो उससे स्वागत करे समझ गए क्या और अक्सर देखना सराबी जब नाली में गिरता है न तो उसका मूँ खुला का खुली रह जाता है बंद नहीं रहा करता है पढ़ा रहता है तो सूकर ने का कुकर भाई पहले तू स्वागत कर दे बाद में मैं कर देता हूँ सूकर उत्रा नाली में जैसे ही उत्रा उसने जाके पहले मू शूंगा उसका बोले धट तेरे की सराब पी के आया है अरे मूरखादमी जिसे मैं नहीं पीता हूँ उसे तू पीता है कभी देखा किसी कुट्ते ने सराब पी हो लखना बोले जिसे मैं नहीं पीता हूँ उसे तू पी कराया है बेटा जब तू ये पी सकता है तो ये भी पी समझ गए क्या कुद्धा क्या करता है तीन पाउ धर्णी धरे एक पाउ आकाश बिस्टाल तो वही है ना तीन पाउ धर्णी धरे एक पाउ आकाश बिन बिजली बिन बादरे बरसे मूशलधार बरसे मूशलः अब समझ जाओ आगे क्या हुआ सरावियों से पुछ लेना जा करके मालूम है जैसे ही मूशलधार मूं में आई शरावी बोलता है मधुरम मधुरम अरे मैंने कहा यारी पागल होगा है आदमी मधुरम मधुरम कह रहा है मैंसे ऐसा लगा कि शराव के स्वाद में और डैस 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 उसके स्वाद में कोई अंतर नहीं होगा क्योंकि देखो यह अपने को तो मालूम नहीं है पूछो सरावियों से सराव का स्वाद कैसा होता है जैसे ही मुँ में गई बोले मधुरम मधुरम सरावी बोला यार अभी तक सराव पीते थे तो नमकीन अलग से लेके खाना पड़ता था समझ गए क्या लगता है फैक्टरी वाले मिलाकी बेच रहे क्या पी गया सूकर ने कहा भाई तूने तो कर दिया स्वागत जल तो हो गया अपने हाँ तो जल पान की विवस्ता है फिर क्या हुआ सूकर उतरा उसने पूछ उठाई आगे उस सरावी से पूछना क्या हुआ ध्यान रखना सरावियों की जिन्दगी ऐसी ही हुआ करती है ध्यान रखना